सब्सक्राइब करेंगे तो आज इसका पहला लेक्चिर होगा चली देखतें सिंदु घाटी की सब्विता में जितने इंपोर्टेंट इसकी पॉइंट्स हैं वो सारे हम यहां पर कवर करेंगे और देखेंगे कौन कौन से और किस किस तरह के क्वेश्चन एक्जाम में आते हैं dua ghat सभीता क sera by the Other me oh don't I do have your self-佐i सिन्दूहांटी सब्धिता की अवदी क्या है ये किसे समय की सब्धिता कितनी प्राचीन सब्धिता थे इसकी अवदी की एगर बात करें तो 1500 की सबसे कि 1750 इसका समय माना जाता है 2000 इसापुर्व से 1750 इसापुर्व यानि इसा मसी के जनम से इसा मसी के जनम से 5000 साल पहले यह सुरू हुई थी और 1750 साल पहले तक रही इसाओ मसी के जन्म से पहले है लेकिन अभी डिसेंट अगर हम देखें तो कारवन डेटिंग लो पद्यति होती है कारवन 14 विदी इसके अनुसार इसकी आयू पता लगाई गई है अवदी बता लगाई गई है और इसको पता लगाया जाए धरम पाल अगरवाल ने उन्हों ने इसकी जो अवदी है वो फिक्स की है कारवन डेटिंग से तेईस सो यिशा पूर्व से अगर अगर आप से एकजाम में सवाल पुछा जाता है कि कारवण डेटिंग विधी कारवन डेटिंग पद्धिति के अनुसार सिंदु घाटी सब्विता का समय अभधी क्या है तो आप कहेंगे 2300 इसापूर्व से 1750 इसापूर्व और वैसे नॉर्मल अगर पुछा जाता है तो ये अभधी कितनी माने जाती है 2500 इसापूर्व से 1750 इसापूर्व इसलिए कहा जाता है क्योंकि अभी क्या चल रहा है तो हजार चौबीस और इसामसी के जन्म से 500 साल पहले तो इसमें 25 और जोड़ दीजिए तो लगभग कितना हो गया यह साड़े 4000 हो गया 4524 वर्स यानि यह सब्विता इतने वर्स पुरानी है लगभग साड़े 4000 वर्स पुरानी सब्विता है इसलिए कई वार मेरे द्रमोदी अपने भाशन में सब्रियोग करते हैं कि हमारी जो सब्विता है वो लगभग 5000 वर्स पुरानी है तो यह समय सिंदू घर्टी सब्विता से ही लिया जा रहा है ठीक है तो हमने यहां पर अवदी देख ली अब हम देखते हैं कि सिंदू घर्टी सब्विता का आकार कितना था तो सिंदू घर्टी सब्विता के अगर वर किलोमेटर के आसपास है, इतना 20 लाख वर किलोमेटर और किताबों में आपको जो पुरानी बुक्स हैं अभी भी उनमे data आपको मिलेगा लगवक 1369 वर किलोमेटर जो कि अब बदलकर 20000000ВО किलोमेटर के आसपास हो गया है और जैसे जैसे उत्धरन हो रहा है इस्थानों पर ये धीरे-धीरे बढ़ता ही जाएगा, ये 20 लाख है भी 32 लाख, 25 लाख ऐसे बढ़ता जाएगा, लेकिन पुरानी किताबों में आपको ये 13 लाख वर किलोमेटर मिलेगा, तो ये इसका छेतरफल हो गया, इसका आकार तिर्भुजाकार है ये तिर्भुजाकार रूप में फैली हुई है, तिर्भुजाकार अभी हमें इसका डाइग्राम देखेंगे, तो सारी बात हमें समझ में आ जाएगी, और अगली इंपोर्डेंट बात है कि इस सब्विता को सिंदू घाटी सब्विता नाम किस ने दिया, तो ये नाम दिय ऐसा इसलिये क्योंकि सिंदू घाटी सब्विता के स्थलों में सबसे पहला जो इस्थल 세क हो जागया वह इस्थलता हडपा, तो हडपा सबसे पहले खो जा गया हडपा सबसे सबसे पहले हुई 1921 में और उसके बाद खोज होती है मोहन जोदलों की 1922 में तो सबसे पहले कौन सा इसकल हो जा गया हड़पा किस कारण से इस कारण से इसे हडपा सब्विता के नाम से जानते हैं किसे सिंदुगाटी सब्विता नाम जॉन मार्शल ने लिया था इतनी वारते आपको याद रखने हैं चली आगे बढ़ते हैं इसमें अब हम सिंदुगाटी सब्विता के इस्थलों को एक बार देखते हैं लेकिन उससे पहले एक हम रफ अंदाजा लगाते हैं कि इस्थल कहां कहां पे होंगे तो उसके लिए हमको भारत का मैप बनाना पड़ेगा भारत के साथ आपको पाकिस्तान और अफगानिस्तान भी ल horrifying और इसके साथ सथ 60 अट अफगानिस्तान यह तो करें और इसके साथ साथ अफगानिस्तान यह कि ने सभूसक देखेंगे क्योंकि भारत में बहुत ज्यादा है और ईस्ट नो पहला अफगाने मी दूसरा दियसे पाकिस्तान कि पाकिस्तान है और और तीसरा देसे भारत अ कि तीसरा है भारत जए तो अफगानिस्तान में केवल दो इस्थल मिले हैं एक स्थल का नाम है शोर्तु घई शोर्तु घई और दूसरे इस्थल का नाम है मुंडी गाथ दूसरे का नाम है मुंडी गाथ या मंडी गाथ और मुन्डी गागड़ ये दो इस्थल पाए गए हैं सिंदुघाटी सब्वेता के अफगानस्तान में दोनों आपको याद रखने हैं दोनों इस्थल है अब बात आती है पाकिस्थानमें तो देखिये पाकिस्थानमें कौन मोहन जोदाण या तुब इसके बाद अगला इस्थल यह भी पाकिस्तान का है यह सारे मैं पाकिस्तान के इस्थल लिख रहा हूं कि पूरबम में एक इस्थल रहा है सुत्काको इसके बाद एक रिक पाकिस्तान में है गनवेरी वाला इस अब नोट करें रहे हैं इसके बाद एक रिक रलहा देनों पल्लादीनो और एक इस्थल का नाम है आमरी क्या नाम है आमरी तो इतने प्रमुक इस्थल आपको पाकिस्तान के अंदर याद रखने हैं दो इस्थल हमने अफगानिस्तान में पड़े और एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ लगवग नो इस्थल के आसपास हमने पा पाकिस्तान और अफगानिस्तान में हो गए हम देखते हैं भारत के इस्तल तो भारत के इस्तल देखने से पहले हम यहां पर जो हमने यह मैप बनाया है इसको एक बार देखते हैं यह क्यों बनाया गया यहां पर तो देखिएगा यहां पर हम देखेंगे सिंदु घाटी सब्विता के सबसे उत्री इस्थल, सबसे दक्षणी इस्थल कौन सा है, सबसे पूरवी और सबसे पश्चमी, तो देखें, सिंदु घाटी सब्विता का सबसे उत्री इस्थल माना जाता है, मांडा, मांडा, इसका नाम है, मांडा, और ये जम्मू कस्मीर में है, दूसरा सबसे दक्षणी इस्तल माना जाता है दैमाबाद, दैमाबाद और दैमाबाद महाराष्ट में है, कहा है, महाराष्ट में और ध्यान करियेगा, पाश्रान काली अब हम लोग पढ़ वैसे दैमाबाद के वारे में हमने क्या पढ़ा था जोरवे संस्कृति तामर पाश्रान काली संस्कृति जो हमने पढ़ी तो उसमें देखा कि जोरवे संस्कृति का सबसे बड़ा इस्थल भी कौन सा था दैमाबाद इसके बाद सबसे पश्चिमी इस्थल का नाम है सुथ कागेंडोर यह सबसे पश्चिमी इस्थल है सिंदु घाटी सब्विता का इसका नाम है सुथ कागेंडोर और सबसे उत्तरी स्थल का नाम है जो कि हमारे पश्चिमी उत्तर प्रदेस में पढ़ता है इसका नाम है आलमगीरपुर आलमगीरपुर और यह उत्तर प्रदेश में यूपी में हैं अगली मॉस्ट इंपोर्टेंट बात यह पूछी जाती है कि यह कौन सी नदियों के किनारे हैं तो देखिए नदियों के नाम भी मैं आपर लिख देता हूं मांडा चिनाव नदी के किनारे है चिनाव नदी के किन किनारे अलंगीरपुर हिंडन नदी के किनारे हैं हिंडन नदी दैमाबाद प्रवरा नदी के किनारे है और प्रवरा गोदावरी की साहिक नदी है प्रवरा किसकी साहिक है गोदावरी की अगर कभी आपक्षन में आपको प्रवरा नहीं दिया होगा तो गोदावरी दिया हु रख़णियस्तल है सबसे पश्मी इस्तल है और सबसे पूर्वी इस्तल है लेकिन एक रखिएगा कि चब्से सोर्तु गही की खोज हुई है तो यह माना जाता है कि शिंदुगार्टी सभिता का सबसे उत्री स्थल जो है वो चोड़ वैए यह वाला जो स्थल है यह सबसे उत् अगर कभी option में आपको बताना है सबसे उत्तरी इसकल बताना है तो आप सोर्तू गई कहेंगे लेकिन अगर option में सोर्तू गई नहीं है तो हम में यहां पर है और सब्से उत्तरी इस्थल का नाम है मांडा यम्मु कस्मीर में सबसे दक्षणी इस्थल का नाम है TON आलम गीरपुर आलम गीरपुर सबसे पूरवी स्तल है यह हिंड़न नदी के किनारे है और हिंड़न नदी के किनारे गाजियाबाद शहर भी बसा हुआ है अब देखिए यहां पर आपको एक बात यह देखनी है कि इसकी उत्तर से दक्षण लंबाई टोटल कितनी है तो उत्त से पस्चिम जो लेंद की बात की गई यह जो लेंद निकाली गई यह आई 1400 किलोमेटर तो यह इसका विस्तार है और विस्तार तिरभुजाकार रूप में है लगवग आप जैसे यहां पर देख सकते हो अगर मैं इसका आपको आकार दिखाओं तो आप लगवग देखोगे लगवग आपके देखेंगे एक ट्राइंगल बनता है दहुनरे इसको ट्रवुजाकार सबता कहा जाता है तो हमने यहां पर यह सथlar अभी भारत के नहीं देखें अभी हमने बस यह दो देखें अपने पर से रिवाइज कर लिए अफगानिस्तान में यह सोर्थु भई और मुंडी गाग पाकिस्तान के इससरों की बचिए लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ और बाते बताना चाहता हूं वो देखिएगा कि सिंदु घाटी सब्विता की अगर हम बात करें तो सिंदु घाटी सब्विता के विशेय में कहा जाता है कि सिंदु को बसाया किसने है सवाल है तो सिंदू घंता की एगर उत्पक्ति की बात करें तो सिंदू-घंती सब्रिता की उत्पक्ति करसे हुई है तो देखिए इस अ को चब्रद्वानों का यह मानना है कि सिन्दू सिंदुघाटी सब्रिता को सुमेरियन सब्रिता के लोगों ने बसाया है कौन सी सब्रिता सुमेरियन और सुमेरियन मेसो पोटामिया की सब्रिता का ही भाग है सुमेरियन सब्रिता के लोगों द्वारा बसाया गया यानि सुमेरियन सब्विता में रहने वाले लोग जब यहाँ पर आये हैं इस शेत्र में उन्होंने सब्विता को बसाया और सुमेरियन सब्विता किस सब्विता का भाग है मेसो-पोटामिया की सब्विता का जहां रखेगा मेसो-पोटामिया की सब्विता में चार परमुक सब्विताएं हैं जिसमें एक सुमेरियन सब्विता है मेसो-पोटामिया की सब्विता का हिस्सा है अभी मैं आपको चार सब्विताएं भी बता दूँगा मेसो-पोटामिया इन लोगों ने बसाया अब ये मानने वाले लोग कौन कौन है तो ये विचार जो देते हैं उन विद्वानों में Ernest Mackey Ernest Mackey और दूसरे विद्वान Garden Child Garden Child इनका मानना है कि इस सब्विता को सुमेरियन सब्विता के लोगों ने बसाया है इसके अलावा कुछ बिद्वान ऐसा मानते हैं कि इसकी उत्पत्ती स्थानिये है, इसे इस्थानिये लोगों द्वारा बसाये गया है, इस्थानी उत्पत्ती, और इन बिद्वानों में जो बिद्वान हैं, उनका नाम मैं आपको बताता हूं, जैसे एक बिद्वान है रफी पूरा नाम है इनका पेर सर्विस वाल्टर फियर सर्विस इनका मानना है कि इस्थानी उत्पत्ती है यहीं के रहने वाले लोगों ने बसाया है तो उत्पत्ती ज्यादा साथ जो है इस प्रक्ष में जाते हैं कि इसको सुमेरियन सब्विता के लोगों ने बसाया तो एक्जा त्हेक्षों पर्लेफ्ट वस्ता का हिस्थ आ इराग में परता है और मैंने आपको बताई भी था मेसोपोटामिया दजला और फरात समझी घाटी में घॉकर बेसी मिलकेenser तबम है है तो मेसोपोटामिया की सब्विता का हिस्सा जो चार सब्विता हैं वो कौन-कौन सी है उनको एक वाद ध्यान से देखेगा सबसे पहला है सुमेरियन सब्विता सुमेरियन सब्विता सुमेरियन दूसरा है असीरियन सब्विता आसीरियन सब्विता सुमेरीयन आसीरियन तीसरा है अकाडियन सब्विता अकाडियन और चोथा है बेवी लोनियन सब्विता बेबी लोनियां सबिता और बेबी लोनिया एक जगह है एरणग में बेबी लोनियां के बारे हैं आप अच्छे से जानते हैं बेबी लोनिया में किसास़क की मिर्ती हुई थी टो ये चार सब बिता हैं मेसो कूं सी सब penal के लोग्कवों भारत में आकर सिंदु घाटी को बसाया है तो इसका अंसर होगा सुमेरियन सब्विता के लोगों ने जो कि मेसो पोट्यामिया का हिस्सा है सुमेरियन सब्विता ठीक है तो हमने मेसो पोट्यामिया के बारे में इतनी बात जान ली अगली बात सिंदू घाटी सब्धिता में कि जब साक्ष प्रात हुए तो उसमें कई कंकाल भी मिले हैं तो सवाल ए है सिंदू घाटी की सब्धिता में कान कान सी प्रजाती के लोग रहा करते थे तो चार प्रजातिया यहां परमखुरूप से पाए गई है इतनी दिया चार प्रजातिया यहां प्रॉमृ हुरूम्य से पाइग गई ओधार पर यह निखाला गया क्वोंक कौन सी चार प्रजातियां उनको हमें देखना है सबसे पहला है by the Šudus ते ल carrot ऐ nhânे प्रो वह ही हम कहते हैं Caucasian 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 Caucasus परवत पर रहने वाले Caucasian Caucasian दूसरा दूसरा है प्रजाती वह है भूमध्य सागरिय दूसरी प्रजाती है भूमध्य सागरिय प्रजाती भूमध्य सागरिय प्रजाती और इसको कहा जाता है इंडो यूरोपियन और लूजे रीचर्न यह जाती है जो उध की सबिखता में in और इसी को हम लोग कहते हैं जैसे लिग कू आंटव और для को कह जाता तहींडू इरोपियन या तिप्रेंदूर्ट तीसरी प्रजाती जो पाई गई है वह और चौथी जो प्रजाती pravto pedagam में पाई गई है वह मंगो लईड है पर यहां से सवाल कुछा जो काई है तो देखेंगे यहां से सवाल यहां से भी आया हुआ है कि और सवाल यहां से भी आया हुआ है तो भारत में इसलों को ने राज्यवार देखना पढ़ेगा सब्से पहले हम विखेंगे में गुजरात दियान लखो। तो गुज्रात में पहला सथल है दौला वीरा नाम आपने सब का सुना है और जो नाम नहीं सुना उसको नोट डाउन कर लीजेगा धॉलावीरा से दूसरा है को से दूसरा स्थलえば सुर कोड़ड़न कि पीसरा इस थल है लोधर लोधर झौथा स्थल है रंगपुर रंगपुर पाचवा इस्तल है देशलपुर छटा इस्तल है शिकारपुर इसके बाद सात्मा इस्तल है यहीं लिख देता हूं सात्मा स्तल है पावुमठ दीशा, पाबुमठ, आठवा स्थल है कुंतसी, और नवा स्थल है पाडरी, ये कुछ प्रमुक स्थल है, जो गुजरात में पाए गए हैं, धोला वीरा, सुरकोड़दा, लोथल, रंगपुर, देसलपुर, सिकारपुर, पाबुमठ, कुंतसी और पाडरी, ये प्रमुक स्थल इननको एकवार आपको स्थल देखते हैं पंजाब के ieadata जब को यuição स्थल गुजरात के अब हम इस्थल देखते हैं पंजाफ में पंजाब में पंजा पंजाब में आपको दो इस्थल देखने हैं दोनों Ten पहला है रोपड जिसको रूप नगर के नाम से सबसे पहला राखीगणी के बारे में याद रखना है राखीगणी सिंदुगाटी सब्विता का सबसे बड़ा सबसे बड़ा दूसरा है बनावली टीसरा है बालू अ को भी कहा जाता है धरणा के बारे में याद यह सिंदू घाटी सभीता का सबफे प्राचीन सतलय सबसे प्राचीन ध्यान रखेगा सबसे पहले खोचा गया नहीं सबसे खोजा गया तो हड़ाप्पा है लेकिन सबसे कुर्णा सतल कौन से है तो सबसे प्राचीन है गरणा कि यह गया हरे अ리ाना है कि यहां से दो चांदी के दो मुकुट यहां से मिले हैं कि अगले वीडियो में पढ़ेंगे इसमें नहीं पढ़ेंगे यहां पर हम इसके बाद कि आता है राजस्थान कि राजस्थान राजस्थान में सिंदुहाटि सब्विता के सबसे इंपॉर्टेंट है काली बंगा काली बंगा और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है उसका नाम है करनपुरा करनपुरा हलागी करनपुरा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन काल काली बंगा को सिंदु घाटी सब्विता की तीसरी राजधानी के रूप में जाता है तो दो राजधानिया कौन होई हडपा और महण जोड़ो तो राजिस्थान के इसके वाद हम देखेंगे उत्तर प्रदेश के और यह हमारे लिए ज्यादा सब्सक्राइद में च्वाटाज सकता है तो यूपी के इसथर्ल आपको तके हैं जो सिंदु घाटी सब्विता के हैं तो पहल सबसे पहला है की गहिंगे पहलाinka सनौली है Chief और सनौली ऊत्तर प्रदेश की समें पर तो बात पर भो के दूसरा है मांडी मांड़ा zur में था और मांडी उत्तर प्रदेश मुझफर नगर जिले में है मुझफर पुर जिले में मुझफर पूर इस इन पर पूर कि आ, हुआ号 मुझफर नगर मांडी उत्तर प्रदेश के मुझफर नगर जिले में है मुझफर नगर इसके अलावा तीसरा आलमगीरपुर आलमगीरपुर यह मेरठ में पड़ता है हिंडले नदी के किनारे आलमगीरपुर इन इस्थलों को आपको याद रखना है यह इस्थल सिंदू घाटी सब्डिता के इस्थल है भारत में कितने सारे हैं यह एक बार में आभी नहीं पाएं इस्थल रहे तो गुजरात में पंजाब में हर्याना में राजिस्थान में उत्तर प्रदेश में इसके अलावा महारास्ट में दैमाबाद है महारास्ट में कौन सा है दैमाबाद महारास्ट में दैमाबाद नामकर इस्थल है तो यह कुछ इस्थल आपको याद रखने हैं कितने हो गए हैं कि नो दस ग्यारा और पांच सोला सत्रा अठारा उन्नेश वीजिए इस इस तल यह करीब हो गया नो हमने पाकिस्तान में पड़े तो 31 ही हो गया और दो हम यहीं बर्तिस चैंतिस इस तल आपको याद रखने पड़ेंगे तो यह हमने सिंदु घाटी सभिता के इस्थल कैसी सभिता है नगरी सभिता से में दूसरा यहां पर कांसे का प्रयोग किया गया है कांसे जिन कार्योग किया गया है इसलिए इसको कांसे युगीन सभिता के नाम से भी जाना जाता है काश युगीन सभश्वर्ण कर दील से काश्युग में आती है और ने जो धातू की प्राप्ती की आधार पर विभाजन किया था तो काशे का प्रयोग उन्हों प्रीवियस एर कोश्चन है और यूपी पीसियस में पूछा जा चुका है आध्य एतिहासिक काल से हैं तीन बातें आपको याद रखनी पड़ेंगी और तीनों बातें बड़ी इंपोर्टेंट हैं पहली बात एक नगरी सब्विता थी कांस यूगीन सब्विता है और आध्य 1226 में सबसे पहले सब्विता के बारे में जानकारी चार्ल्स मेशन नी दी थी तो चार्ल्स मेशन ने जानकारी प्रदान की यानि जब भारत में रेल्यूइंट बिछाने का काम चल रहा था और समय में जब खुदाई की जा रही थी, तो उस समय नीचे से संवेचनाई मिलना शुरू होती है, हाला कि उस समय किसी ने उस पर इतना ध्यान नहीं दिया, लेकिन चार्ल्स मेसन ने उस समय जानकारी भारत सरकार के पार पहुंचा दी थी, उस समय भारत में अंग्रेजो का अठाशन था, 1826 की ये बात है, तो ये भारत सरकार के पार पहुंचा दी गए, चार्ल्स मेसन ने जानकारी प्रदान की, सबसे पहले, और चार्ल्स मेसन ने इस स्थल को सिकंदर से सम्मंदित स्थल के रूप में देखा, उसको ये अंदाजा नहीं था कि इतनी प्राचीन कोई सबिता है, उसने सोचा ये सिकंदर के टाइम में बसाया हुआ कोई नगर होगा, सिकंदर ने कई नगरों की स्थापना भी की थी, इसमें निकाईया, बुकैफला, जो इस्थल है, बड़े प्रमुक इस्थल है, तो उन में से उसने सोचा हो सकता है, उसी के द्वारा बसाया गया, कोई इस्थल निकल कर आ गया, तो सिकंदर के समय के इस्थल की रूप में उसने इसकी पहचान की है, इसके बाद 1831 में अले अलेक्जेंडर बंस, उन्होंने हडपा टीले की खोच की, अलेक्जेंडर बंस ने हडपा टीले को देखा सरपर्थम, हडपा टीले को, लेकिन उसका अभी कोई खास महत तो नहीं रहा, इस चीज को आगे नहीं बढ़ाया गया, इतना सीरेस्री चीजों को नहीं लिया गया क्योंकि अंग्रेजों को ऐसा नहीं लगा था कि भारत में किसी इस्थान पर इतनी पुरानी सब्विता निकल आएगी और दूसरा अगर उन्हें ऐसा लगता भी था तो वो चाहते नहीं थे ऐसी कोई सब्विता प्रकाश में आ जाए क्योंकि उन्होंने सुरू से भारत के इ नम ले चुकी थी भारती बहुत प्राचीन है भारतियों की सब्विता बहुत प्राचीन है और वह भी एक नगरिय सब्विता निकल कर आ रही है वहां प्रकाश से का प्रयोग हो रहा है तो यहां पर अंग्रेज कमतर हो जाते और भारतिये सरवच हो जाते इस कारण से अलेक्जेंडर कनिंगम इनके बारे में आप अच्छे से जानते हो अलेक्जेंडर कनिंगम को भारती पुरातप्तु का पिता कहा जाता है भारती पुरातप्तु का जनक कहा जाता है पादर ऑफ इंडियन आर्केलोजी कहा जाता है अलेक्जेंडर कनिंगम ने इस छेत्र के दो बार दोरे किये, दो दोरे किये, और सर्वेक्षन करवाया, सर्वेक्षन, ध्यान रखिएगा, कोई खुदा इत्यादी नहीं करवाया गई, बस मार्किंग कर दी गई, सर्वेक्षन करने के लिए एक मार्किंग करवा दी गई, कि हाँ यह छेत्र है यह छेत्र मिले हैं प्राचीन लग रहा है देखने में अब कितने प्राचीन है यह पता नहीं है अलेक्जेंडर कनिंगम ने भी इनको बहुत तुराना नहीं समझा लेकिन अब बात आती है जब जॉन मार्शल इसके अध्यक्ष बनते हैं ध्यानके का 1861 में हो चुकी थी तेकिन फिर इसका पॉनर गठन होता है लौड कर्जन के टाइम पर कर्जन के टाइम में चीज़ें आगे बढ़ती है 1899 से लेकि 1905 तक कर्जन भारत में वाइसराय की रूप में कारे करेंगे अब देखती है आप पर 1901 में एसाइज का गठन होता है 1902 मे इसके निदेशक बनाए जाते हैं जौन मार्शल जौन मार्शल और जौन मार्शल ने इन चीज़ों को थोड़ा सीरियसली देना शुरू किया और 1921 में अब वो समया चुका है 1921 में जौन मार्शल की अध्यक्षता में एक वहापर उत्खनन हुआ हडपा में जौन मार्शल कि अध्यक्षिता में कि उत्खनन होता है उत्खनन करवाते हैं दयाराम सहानी और इस तरह से सिंदू अलगि और में उनने सो एकिसमें इस इस्धल की खोज करते हैं वह इस तल हडपा अब बाद में इसका काफी व्यापक उत्हरन करवाय जाता है अलाकि आप से पुछा जाएगा हडपा की खोच किसने की तो राय बहादुर दयाराम सहानी के द्वारा 1921 में इसकी खोच की और इसकी अगले ही वर्स 1922 में मोहन जोदलो पारकिस्तान की छित्र में मोहन जोदलो को खोजा जाता है जो की सिं सिंदू गाटी सब्विता का सबसे बड़ा नगर है लेकिन सिंदू गुखाटी सब्विता का सबसे बड़ा इस्थल राथी गड़ी है जो कि हरियाना में है और इसको खोजा था डे बढ़गी ने राखल लगए आस बेन जी यह चीजित आपको इतनी यहाँ पर याद रख चलिए अब आगे बढ़ते हैं देखिए इसके बाद दो किताबें आपको याद रखनी है दो books दो किताबें आपको याद रखनी है और इनके writer भी आपको याद रखनी है एक्जाम में RC books पूछ लियाती है तो सबसे पहली किताब है अधर रूट्स आफ अधर एंशीन इंडिया अधर रूट्स आफ एंशीन इंडिया एक किताब यह है दरूट्स आफ एंशीन इंडिया और अगली पुस्तक है अधर इस्टोरी ओफ इंडियन आर्कियोलोजी अधर इस्टोरी ओफ इंडियन आर्कियोलोजी यह दो किताबे हैं इनके राइटर देखें कौन-कौन है तो जो पहली पुस्तक है दा रूट्स आफ एंशीन इंडिया इसके लेखक है लुएं वाल्टर फियर सर्वीस कौन है डा यह यह अधकर हिंदी में लिख देता ओं फेर इंका नाम है 많은 वाल्टर फियर सर्विस कि इन्होंने किताब लिखी है झार्ट सब इन्देग इंडिया और और इस्टोरी ओफ इंडियन आर्की लॉजी पुस्तक लिखी है एस एन्राउ ने एस एन्राउ और एसन्राउ का पूरा नाम है सूरेंद्र नाथ राउ सुरेंद्र नाथ राव यह किताव इनकी दोनों कुस्तकें आपको याद रखेंगे इसका भी स्क्रिंश्ट ले सकते हैं अगला देखते हैं अब हमने बात की पहले कि सिंदु घाटी सब्विता एक नगरी सब्विता है तो इसका मतलब यह हुआ कि नगर होने के कुछ प्रमा पर भवन और निर्मान सामग्री मिली है जो सहरों की तरह प्रतित होती है जैसे निर्मान सामग्री में एटे मेली है और ध्यान अगना है कच्ची और पक्की दोनों प्रकार की इटे पाई गई है कच्ची इटे भी पाई गई है और पक्की इटे भी पाई गई जैसे आज पाई जाती है और इन इटों की लंबाई, चोड़ाई और मोटाई का अनपाद, चार अनपाद, दो अनपाद, एक पाया गया है, यह अनपाद किसका है, लंबाई, चोड़ाई, और उचाई, लंबाई, चोड़ाई, उचाई का अनपाद, चार अनपाद, दो अनपाद, एक पाया गया है, कीटे मिली हैं कर्ची और पक्की दोनों जो की सहरों की विसेस्ता है जो की नगर की विसेस्ता है इसके अलावा भवन की रूप में कि दो मंजिला और बहु मंजिला भवन मिले हैं दो मंजिला और बहु मंजिला भवन मिले हैं दोनों प्रकार के इसके अलावा भवनों में ही अगर हम देखें तो आंगन में वा मिला है आंगन में तुआ मिला है इसके अलावा किसनान घर भी देखने को मिलते हैं तो यह सहरों की कुछ खास विसेस्ता हैं जिसमें इटों का प्रियोग ज्यादा में तुकोन है इसके अलावा हम अगर देखें तो सडके और नालियां दूसरी अगर विशेस्ता देखें सहरोकी तो सडकें और नालिया मिली है सडकें और नालिया अब यहां ध्यान दे सुनिए एक बाज़रा जो सडकें मिली है सडकें चौड़ी है और दूसरा बात है ग्रिड पद्यती के रूप में सडकें सडकें एक दूसरे को समकोन पर काटती है कैसे काटती है सडकें एक दूसरे को समकोन पर काटती है कहने का मतलब एक मुख्य सडक जा रही है और उसमें जो किनारे से सड़के आकर मिल रही हैं वो सड़कें समकोण पर आकर मिलती हैं इस तरह से समकोण पर आकर मिलती हैं जोड़े संट आया सब करें इतनी जगह हि नहीं होती है पुछ बहुक्त सड़कें कई सारी सड़क अपर मिल रही है और संप्रणक चॉरे को काट रहे हैं इसी तरह की जगए एक दी वह मोहलों में हैं मोहलों सडके समपोंड पर काट रही है और एक स्थान पर आकर मिलगे गहा है और किस इस्थान पर मिल रही आप आप कहेंगे मोहन जोद्रों में आक्सफोर्ड सरकस कि आक्सफोर्ड सरकस क्या है ऑक्सफोर्ड सरकस सिंदु घाटी सब्धिता के मोहन जोद्रों नामक इस्थल में मिला हुआ एक चौरहा उसको अंग्रेजों ने नाम दिया है ऑक्सफोर्ड सरकस नाम इसको दिया गया है औ नालियां पक्की इतों से बनी थी पक्की इतों से बनी उहीं मिली नालियों में प्लास्टर किया हुआ भी मिला है प्लास्टर किया हुआ भी मिला है इसके अलावा घरों से अगर घर की हम बात करें तो घरों से जो पानी निकलता था जो छोटी नालियों के माध्यम से पानी न से आता था और एक बड़े नाले में जाकर मिलता था और उसके बाद वो पानी सहर के बाहर निकल जाता था इस बड़े नाले के माध्यम से और यहां पर कई कई जगे इसको साफ करने के लिए में होल भी मिले हैं क्योंकि सहरों की विश्यस्ता है और सहरों में यह पाया जाता ह पानी निकलने की विवस्ता थी उत्तम विवस्था तो यह चीजी हमें बताती है जो सिंदुघाटी की सब्धिता है वह एक नगरी सब्धिता का उधारन इसके अलावा कि और चीजे अगर हम देखे नगरी सब्दितार के लावा और क्या है यहां पर कि की लिपी का प्रयोग हुआ है कि द्यान रखेगा सिंदु घाटी सब्धिता की लिपी भाव चित्रात्मक लिपी है कैसी लिपी है भाव चित्रात्मक लिपी है और इस लिपी में 64 मूल चिन पाए गए हैं कितने मूल चिन हैं 64 मूल चिन पाए गए हैं और धाई सो से चार सो अक्षर प्राप्थ हुए हैं धाई सो से चार सो अक्षर प्राप्थ हुए हैं और 64 मूल चिन प्राप्थ हुए हैं इस भाव चित्रात्नक लिपी को एक नाम दिया गया है जो की एक्जाम में सवाल पूछा गया है कि सिंदु घाटी सब्टा की लिपी कैसी है और अगर आप्शन में वहाँ पर भाव चित्रात्नक नहीं होगा तो क्या लगाओ गया तो आप लगाएंगे आंसर बूस्ट्रो फ लिखा जाता था क्या इसको दाएंसने बाइन और लिखा जाता था विए कि यहां से लिखना शुरू क्या जाएगा इस तरह के अक्षर उनके आध्यत्यासिक काल में आते हैं जहां पर लिखित साक्स तो मिले लेकिन हम उनको पढ़ नहीं पाए वो आध्यत्यासिक काल में आता है ठीक है तो यह हो गई लिपी इसके अलावा शिल्प और उद्योग मिले हैं, शिल्प और उद्योग के प्रमाण मिले हैं, उद्योगिक सहर यहाँ पर मिले हैं, जैसे उद्योगिक सहरों में चनहुदुड़ो सबसे प्रमुख है, शिल्प और उद्योग के अगर बात करें, तो सबसे प्रमुख उद्योग यहाँ पर व पहले लोग कौन हैं सिंदुखाटी सब्रिता की लोग हमारे यहां से कपास ग्रीस में गया एथिन्स जिसको आप कहते हैं ग्रीस की राजधानी एथिन्स है हमारे यहां से कपास कहां गया ग्रीस गया और ग्रीस के लोग कपास को क्या कहते थे सिंडन ग्रीस के लोग कपास को सिंडन कहते थे इसलिए हमारे भारत को वो क्या कहते थे सिंडोन इसलिए उन्होंने भारत को क्या नाम दिया सिंडोन नाम दिया क्योंकि वो कपास को सिंडन कहा करते थे और कपास भारत में उगाया जाता था इसके बाद भारत के बाद कपास को उगाना मिस्र में भी सुरू क बहरत में कापास की अगर बात किया आए तो लगवक 3000 ईशा पूर्व उगाना शुरू किया गया माना जाता है और मिस्र में से भी मिला है चनहुदलो से इसको अंगरीजी में काहते हैं बीड माने मन्का होता है बीड फैक्ट्री इस तरह से हमें वहां पर उद्ज़ियोग भी देखने लुए इस के बाद बात आती है व्यापार और वानिजिरoh तो देखिए घिर डियापार के भारे मैं अगर हम बात करें सबसे पहला तो अंतर देशी व्यापार होता था तो हां अंतर देशी व्यापार होता था देश के अंदर ही सिंदु घाटी की सभिता के लोग आपस में ही व्यापार किया गड़ते थे अंतर देशी व्यापार जिसको कहा जाता है जैसे उधारण के लिए खेतली नाम का इस्थान यहां से तामबा मंगाया जाता था तामबा दक्षण भारत के छेत्रों से जैसे करनाटक वाला छेत्र दक्षण भारत के छेत्रों से सोने का आयात किया जाता था यहां से सोना भेजा जाता था सोना निरयात होता था अंदर के छेत्रों में यहां से सो पारस की मोहरें और मेसो पोटामिया की मोहरें हमें देखने को मिलती हैं पारस की मोहरें और मेसो पोटामिया की मोहरें देखने को मिलती है तो सवाल यह है फारस की मोहरें कहां मिलती हैं तो फारस की मोहरें हमें मिली हैं लोथल नामकिस्थान से और लोधल के बारे में आप अच्छे से जानते हूँ विस्टु का सबसे प्राचीन बंदर गा, सबसे प्राचीन गोधी बाड़ा, स्बसे प्राचीन डौक्यार्ड इसको माना जाता है लोधल को दूसरा मेसोपोटामिया की मोहरे हमें काली बंगा से मिलती हैं काली बंगा से काली बंगा से और मेसोपोटामिया में विसे इस रूप से बेलनाकार मोहरों का प्रयोग किया जाता था और वही बेलनाकार मोहरे काली बंगा में हमें देखने को मिलती हैं तो यह हो गई व्याप स्थानों के नाम लिखे हुए हैं जैसे एक स्थान लिखा है मेलूहा और एक स्थान लिखा है दिल्मुन मेलूहा और दिल्मुन ये दो बड़े इंपोर्टेंट नाम है मेलूहा सब्द का प्रियोग मेसोपोटामिया में हडपा के लोगों के लिए किया जाता था इसके लिए हडपा के लोगों के लिए हडपा के लोगों के लिए मेलुहा शब्द का प्रयोग मेसो पॉटामिया में किया गया है दूसरा दिल्मुन शब्द दिया गया है पारस की खाड़ी में एक दिपीय देश है जिसका नाम है बहरीन बहरीन और बहरीन को साफ, सुतρε, इस थानों वाला देश भी कहा गया है, तो दिल्मुन सब्द का प्रयोग بहरीन के लिए हुआ है, मेलुआ सब्द का प्रयोग हड़पा के ल Tillman के लिए हुआ है, यह हमने व्यापार्वानेज में ये बात देखी, इसके बाद बात आती है धर्म की, इसके बाद बात आती है धर्म की अगर हम धर्म के बारे में देखें तो कौन सा धर्म यहां पर हुआ करता था लोगों के धार में क्रिया कलाब क्या थे तो सबसे पहला आपको ध्यान लखना है यहां पर मूर्ति पूजा का अगर आप concept कहें तो वो पूरी तरह से नहीं दिख है लेकिन लोग प्रकृति के पूज़क जरूर थे प्रकृति की पूजा करते थे प्रकृति की पूजा करते थे प्रकृति की पूजा दूसरा मात्र देवी की यहां से मूर्तिया मिली है मात्र देवी की मूर्तिया मिली है जिसको प्रकृति की देवी कहा जाता है प्रकृत के रूप में पूजा की जाती थी दूसरा ये लोग कर्मकांड में विश्वास करते थे कर्मकांड में विश्वास करते थे इनका विश्वास करम कांड में था और अगर आप इन ती को देखें तो आज वर्वान के हिंदू धरम में ये तीनों चीजें पाई जाती है हलाकि अब मूर्ति पुजा भी है और आप अगर कहें तो मात्र देवी की मूर्तिया मिली है तो इस आप से आप कह सकते हैं कि मूर्ति पुजा भी हो रही है लेकिन सिंपल ध्यान ये रखना है ये लोग प्रकृति के पूजक माने जाते हैं पर कभी भी आता है आपके सवाल एक्जाम में सिंदु घाटी सब्धिता के लोग प्रकृति की पूजा करते थे या मूर्ति पूजा करते थे तो उसमें सही आंसर होगा प्रकृति के उपासक थे प्रकृति की पूजा करते थे अलाकि मूर्तिया उन्होंने बनाई है इस व तो इतनी बाते हमने इसमें पढ़ी हैं जो आपको ध्यान रखनी हैं एक बार आप इस वीडियो को खिर से देखिएगा और एक बार कोसिस कीजिएगा सारी बाते लिखकर याद करने की जितनी भी बाते हमने लिखी और यह सब important बाते हैं अब इस्थल जो important हैं उनके बारे में जो बात बच रही हैं उनको हम अगले वीडियो में cover करेंगे आज इस वीडियो में इतनी चीजे रखेंगे जिसमें की हमने इस्थल पढ़े हैं किताबें important देखी हैं इस्थलों को हमने map में देखा है यह सारी चीजे एक बार आप अच्छे से पढ़िएगा और अगले वी जो झार आप ऑफ़े हमने इस से चीजे हैं इस सिंहें झाले शegनरे गर वीजे हैं और ओले से घग का खीजे। झाले पक बवंजी गो फॉसेंगे लि veil एक बेर किता में आप लिए और्या इसी सवियो पंद।